हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ का सामाजिक विज्ञान का जो मिड टर्म एग्जामिनेशन का जो प्रैक्टिस पेपर दिया गया है उसको सॉल्व करेंगे। ये जो एग्जामिनेशन मिड टर्म के एग्जाम हो रहे हैं, जो आपका पैटर्न है एग्जाम का सेम यही रहने वाला है। शिक्षा निदेशालय के द्वारा ये जो सैम्पल पेपर है वो दिया गया है। तो इसके कुछ क्वेश्चन हम पहले कर चुके थे, अब इसके आगे के क्वेश्चन हम करते हैं। तो सेक्शन ए और बी शायद हम कर चुके थे, बहुत सारे क्वेश्चन हमने कर लिए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपका सैम्पल पेपर जो है वो काफ़ी आपको हेल्प करेगा आपके फाइनल्स एग्जाम के लिए जो मिड टर्म के होंगे। अब हम करते हैं यहाँ के क्वेश्चन जो खंड ख में हमने नहीं किया था, इसके बाद के क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं। तो अब खंड ख देखते हैं। तो खंड ख में देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, 28 नंबर क्वेश्चन देखिए, सोवियत संघ में स्टालिन का सामूहिकरण कार्यक्रम कैसे लागू किया गया था? How was the Stalin collectivization programme implanted in United Soviet Socialist Republic Russia. तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो आंसर देखिए क्या होगा, सामूहिकरण प्रक्रिया में स्टालिन के उपयोग न केवल अनाज की कमी को संबोधित किया गया है, बल्कि सामूहिक कृषि प्रणाली और राज्य द्वारा अनिवार्य अनिवार्य अना, अनाज अधिग्रहण के अनुरूप किसानों की इच्छा पर अधिक उनकी चिंता हुई है। Stalin used the collectivization program process serve is not as address the grain shortage but greater concern over the peasant willingness of the confirm that the collective farm system and state mandated equit acquisitions. Question number 29 देखते हैं, किसी देश को मानक समय रेखा की आवश्यकता क्यों पड़ती है? भारत की मानक समय रेखा का मान बताइए। Why does any country need standard time? Mention the standard time in of India. तो देखो मानक समय की आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्योंकि एक कंट्री है इस तरह से फैली और अलग अलग लैटिट्यूड यहाँ पर होंगे, तो यहाँ का टाइम अलग होगा, यहाँ का टाइम, यहाँ का टाइम, तो सारा टाइम अलग अलग होगा, तो एक ही कंट्री में यहाँ से लेके यहाँ तक का टाइम का डिफरेंस आ जाएगा। इसीलिए उसके सेंटर की जो मेरिडियन है उसको काउंट, उसके सेंटर में जो लैटिट्यूड है उसको काउंट करके क्या किया जाता है, टाइम को मेजर किया जाता है। इसीलिए कि टाइम में कोई दिक्कत ना हो, कंफ्यूजन ना हो, इसीलिए क्या किया जाता है, हर देश के अंदर क्या किया जाता है, एक स्टैंडर्ड टाइम बना दिया जाता है। और भारत का मानक टाइम है 82 डिग्री एंड हाफ। तो आंसर देखिए, प्रत्येक देश के लिए एक मानक समय आवश्यक है क्योंकि यह संचार को आसान और अधिक कुशल बनाता है। यह देशों के बीच के व्यापार और व्यापार में भी मदद करता है, मतलब देशों के अलग-अलग देशों के बीच के व्यापार को भी में भी मदद करता है। और साथ में क्या है, आना जाना, आपकी ट्रेन यहाँ पे मान लो 10 बजे शुरू हो रही है, यहाँ पे भी 8 ही बजे है, तो ये टाइमिंग कन्फ्यूजन जो है उसको भी क्लियर करता है, जिससे क्या हो, जो टाइमिंग को सुटेबल करता है लोगों के लिए। और 82 डिग्री पूर्वी देशांतर जो इस देशांतर के मध्य तक का है, भारत के मानक मध्यांतर के रूप में जाना जाता है। आंसर देखिए, a standard time is necessary for every country because it make communication easier and more efficient. It also help to trade and business between countries. Trade and business में क्या करता है, हेल्प करता है कंट्रीज में, और ये क्या करता है, कम्युनिकेशन को ईजियर और एफिशिएंट बनाता है। द 82 एंड हाफ, इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, 82 and half degree east longitude which was almost the middle of the longitude has been fix at the standard meridian of India.
क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधि के पास होनी चाहिए। कथन का विश्लेषण कीजिए। तो लोकतंत्र होता क्या है? जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन। तो जो जनता के लिए शासन की हम बात करते हैं तो जनता के लोग जो है वही प्रतिनिधि चुनते हैं और वही शासन करते हैं। तो इस कथन का आपको क्या करना है? विश्लेषण करना है। In a democracy the final decision making power must be rest on the those elected by the people. Analyse this statement. तो देखिए, लोकतंत्र जनता की, जनता द्वारा जनता के लिए सरकार है। अंतिम लेने की, अंतिम निर्णय लेने की शक्ति प्रतिनिधि के पास होती है। लोकतंत्र में लोग अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं जो विभिन्न मुद्दों पर विधानसभा में निर्णय लेते हैं। लोग इन मुद्दों के प्रति अपनी नीतियों के आधार पर इन प्रतिनिधियों को वोट देते हैं। इसीलिए कुछ प्रतिनिधि को चुनकर लोग परोक्ष रूप से उन मुद्दों को अपना रुख दे, दे रहे हैं जिनके बारे में निर्णय लेने की आवश्यकता है। इसीलिए निर्णय लेने की जो अंतिम शक्ति है वो उन लोगों के पास में होती है। आंसर देखिए, Democracy is a government of people, by the people and for the people. The final decision making power rests on the people representative. In a democracy, people choose their representative who take decision to legislative assembly on the various issue. People vote these representative based on their political towards these issues. Therefore, elective certain representative people are indirectly taking a stance of the issue of regarding decision need to taken and therefore the decision making power ultimate rest on the people. जो people, uh, select किए गए हैं, रिप्रेजेंटेटिव बनाए गए हैं, उन्हीं वही क्या करते हैं, फाइनल डिसीजन लेते हैं। अब यहाँ पे थर्टीएथ क्वेश्चन पे एक और दिया गया अथवा दिया गया है, स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव लोकतंत्र की एक आवश्यक शर्त है। कथन का विश्लेषण करना है कि देखो क्या कहा जा रहा है कि आप जो चुनाव किए जा रहे हैं, सबसे पहले क्या है, जो चुनाव किए जा रहे हैं वो कैसे होने चाहिए, स्वतंत्र होने चाहिए, निष्पक्ष होने चाहिए, तभी तो सरकार सही तरीके से काम करेगी ना, ना तो वो किसी के लिए निष्पक्ष होगी। जो चुनाव किए जा रहे हैं, जो इलेक्शन किए जा रहे हैं, वो भी क्या होने चाहिए, एकदम सही तरीके से किए जाने चाहिए, जिससे कि सही प्रतिनिधि चुना जा सके। Free and fair election is necessary for condition to the democracy. Analyse this statement. Answer देखिए, लोकतंत्रीकरण को आगे बढ़ाकर राजनीतिक उदारीकरण को प्रोत्साहित करके स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव राजनीतिक बदलाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिससे कि शांतिपूर्ण लोकतांत्रिक राजनीतिक परिवर्तन को बढ़ावा में देने में मदद मिले, जिससे कि स्थिरता और समृद्धि में वृद्धि हो। देखो, अगर लोकतंत्र, अगर जो चुनाव कर रहे हैं, जो इलेक्शन कर रहे हैं, वो क्या होंगे, एकदम निष्पक्ष होंगे, एकदम सही तरीके से किए जाएंगे, तो जो प्रतिनिधि चुना जाएगा वो भी सही तरीके से चुना जाएगा। एक्चुअली जनता जिसको चाहती है वही चुना जाएगा, और जब जनता किसको चाहेगी जो उनके लिए बेनिफिशियल हो, जो सही तरीके से काम करे, तो फाइनली क्या होगा, देश का भला होगा। आंसर देखिए, free and fair election by a critical role in political transition by the advancing democracy and the encouraging political liberation, helping the promote peacefully democratic political transformation that lead to increase the stability and prosperity. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी वन क्वेश्चन। यहाँ पर थर्टी वन क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया है, हम ध्यान से देखते हैं।
आर्थिक क्रियाओं में आप आर्थिक क्रियाओं से आप क्या समझते हैं? आर्थिक क्रियाओं को कितने वर्गों में विभाजित किया गया? उदाहरण सही बताइए। What are economic activities, in how many part are economic activities divided, explain with the help of example. तो आंसर देखिए, human activities which generate income are known as economic activity. तो इकोनॉमिक एक्टिविटी किससे कहते हैं? जिससे कि इनकम क्या हो, जनरेट हो। ऐसी कोई भी एक्टिविटी जिससे कि एक ह्यूमन की इनकम जनरेट हो रही है उसे हम ह्यूमन या इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। Economic activity is broadly group in primary, secondary and tertiary activity. अब यहाँ पे प्राइमरी एक्टिविटी, सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटी को आपको एक्सप्लेन करना है। The activity which include the production of basis of the food and raw material. Food और रॉ मटेरियल के अकॉर्डिंग जो प्रोडक्शन किया जाता है उसे हम प्राइमरी एक्टिविटीज़ कहते हैं। सेकेंडरी एक्टिविटीज सेकेंडरी सेक्टर कहेंगे या एक्टिविटीज़ कहेंगे। The prime the sector that relate to manufacturing and production. जो फर्स्ट क्या है, रॉ मटेरियल है। सेकेंड में क्या है, उस पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, प्रोड्यूस, उस पर प्रोडक्शन हो रहा है, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम सेकेंडरी सेक्टर कहेंगे। And tertiary the including services so called the service sector. जो सर्विस किया जा रहा है उसे हम क्या कहेंगे, टर्शरी सेक्टर कहेंगे। तो देखिए, आय उत्पन्न करने वाली मानवीय गतिविधियों को आर्थिक गतिविधियों के रूप में जाना जाता है। आर्थिक गतिविधियों को मोटे तौर से प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीयक गतिविधियों के रूप में बांटा गया है। आगे क्या है, प्राथमिक गतिविधियां वे गतिविधियां जिनमें बुनियादी खाद्य पदार्थ और कच्चे माल का उत्पादन किया जाता है, जिसमें कच्चे माल की चीज़ें तैयार की जाती है या खाद्य पदार्थ तैयार किए जाते हैं, उसे हम प्राथमिक गतिविधियां कहते हैं। द्वितीय गतिविधियां क्या हो जाएगी, वह क्षेत्र जिसमें कच्चे माल और उत्पाद का निर्माण किया जाता है या उत्पाद बनाया जाता है या उसका निर्माण किया जाता है। और तृतीय क्षेत्र क्या हो जाएंगे, जिसमें सेवाएं संबंधित, मतलब जिसके अंदर क्या है, बना के बांटा जा रहा है, सेवा किया जाता है, इसे सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। तो इसके एग्जाम्पल्स आप साथ साथ में लर्न कर लीजिएगा। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहा गया है कि आपके क्षेत्र में की जाने वाली किन्हीं पांच गैर कृषि क्रियाकलापों की सूची बनाइए। List five main non farming activities in your areas. तो आपको क्या करना है, नॉन फार्मिंग जो कृषि से रिलेटेड ना हो ऐसी चीज़ें आपको बतानी है जो क्या हो एज ए व्यवसाय भी यूज़ किया जाए, एज ए मतलब बिजनेस कर रहे हैं या किसी भी तरीके से इनकम हो रही है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हो रही है, उसके बारे में आपको बताना है। तो ऐसे कोई भी क्षेत्र जहाँ से इनकम हो रही है जो कृषि से रिलेटेड ना हो, जैसे कि डेयरी उद्योग, चमड़ा उद्योग, पर्यटन से, परामर्श से, छोटे पैमाने का कोई व्यवसाय है, सेवा क्षेत्र से, तो ये सब क्या है इसके बारे में थोड़ा थोड़ा डिटेल में आप लिख सकते हैं। अदरवाइज इस तरह से नाम भी लिखेंगे तो भी आपका काम चल जाएगा। देखिए यहाँ पर नंबरिंग गलत है, वन टू इस तरह से हो जाएगा। Dairy, leather industry, tourism, consultation, small scale business, service sector based industry. तो इस तरह से आप आंसर को सॉल्व कर सकते हैं, जिसमें आपको सिर्फ जो, अ, मतलब फार्मिंग से रिलेटेड ना हो, कृषि से रिलेटेड ना हो, ऐसा कोई भी बिजनेस, ऐसी कोई भी जॉब आप यहाँ पे लिख सकते हैं जिससे कि इनकम जनरेट होती हो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो अब हम थर्टी वन कर चुके हैं, अब सेक्शन जो गै हमारा रह गया, बाकी सारे सेक्शन जो हैं वो हम कर चुके हैं, ख गै और घ भी हमने कर लिया है। अब ज़रूर वीडियो देख लीजिएगा। और इस घ के लिए जो गै ऑप्शन है इसके लिए हम नया वीडियो बना लेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। Thank you guys.